फैसला नंबर सत्रह, अब यूपी में होमगार्ड के 20 प्रतिशत पदों पर होगी महिलाओं की भर्ती, 100 दिन में शुरू होगी प्रक्रिया। फैसला नंबर 21, यूपी में महिला होमगार्ड्स को एंटी टेररिस्ट मॉड्यूल का प्रशिक्षण देने के निर्देश दिए।
तो जैसा कि अभी आप सभी ने देख लिया कि यूपी में होने वाली पैंतीस हज़ार पदों की जो भर्ती है उसे यूपी गवर्नमेंट ने अपनी सौ दिवसीय कार्य योजना के अंतर्गत शामिल किया और इसमें सौ दिन के अंदर ये जो भर्ती होगी उसे शुरू करा दिया जाएगा और आपके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म होंगे वो स्टार्ट कर दिए जाएंगे और आपसे आवेदन ले लिए जाएंगे। यानी ये कंफर्म हो चुका है कि अब आपकी भर्ती आना तय है और अब इस पर बहुत ज़्यादा देरी आपकी नहीं होने वाली है, क्योंकि सौ दिन की जो कार्य योजना है इसमें बहुत तेज़ी से काम किया जा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि चालीस बड़े डिसीजन लिए गए जिनमें से एक आपका होमगार्ड भर्ती का भी डिसीजन लिया गया। साथ ही में आप सभी को बता दें कि इस वैकेंसी के लिए मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि बताया गया कि फीमेल के बीस परसेंट यहाँ पे पद शामिल किए जाएंगे। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि इसके लिए मेल फीमेल दोनों के लिए वैकेंसी आ रही है और वैकेंसी अपने आप में काफ़ी बड़ी ये वैकेंसी होने वाली है। साथ ही में आप सभी को बता दें कि यहाँ पे क्वालिफिकेशन वगैरह को लेकर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है। तो ये जो आपकी वैकेंसी होंगी वो टेंथ पास से यहाँ पे आपकी वैकेंसी निकाली जाएंगी, जिसके लिए आपके अट्ठारह से अट्ठाईस साल तक की एज क्राइटेरिया आप सभी को दिया जाएगा। तो अठारह से अट्ठाईस साल तक के जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट होंगे वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ओबीसी, एससी या एसटी कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे आपको अट्ठारह से पाँच साल सॉरी अठारह से तैंतीस साल तक आप अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि पाँच साल की यहाँ पे छूट दी जाएगी। तो अठारह से तैंतीस साल रिजर्व कैटेगरी के जो कैंडिडेट होंगे वो इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही में अगर हाइट वगैरह की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो यूपी पुलिस में आपका हाइट वगैरह जो ली जाती है सेम उसी तरीके से आपका लिया जाएगा, क्योंकि ये बहुत लंबे समय बाद आपकी ये भर्ती करवाई जा रही है। तो इस बार बहुत सारे नियमों में बदलाव देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे आपकी जो भर्ती होगी रिटन एग्जामिनेशन के बेस पे करवाई जाएगी या फिजिकल एग्जामिनेशन के बेस पे करवाई जाएगी, ये कहना भी थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन इस भर्ती प्रक्रिया में आप सभी को बहुत सारे बदलाव देखने के लिए मिलेंगे, तो आपको थोड़ा सा इंतजार और करना है और अपनी तैयारी में लगा रहना है। और जहां तक जहां तक इस बार देखा जा रहा है यही उम्मीद लगाई जा रही है कि इस बार आपका एग्जाम भी कंडक्ट करवाया जाएगा और एग्जाम के आधार पर ही आपकी ये भर्ती करवाई जाएगी, जिसमें आपका फिजिकल भी शामिल किया जाएगा। तो ये जो पैंतीस हज़ार पदों की जो आपकी भर्ती है इस पर पूरी तरह से मोहर लग चुकी है और अगले सौ दिनों के अंदर आपको ये भर्ती देखने के लिए मिल जाएगी। तो आप सभी को हमारी तरफ से वेरी बेस्ट ऑफ लक। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन हो रहा था कि ये वैकेंसी आएगी या नहीं आएगी, क्योंकि लगातार हम इसकी अपडेट आप सभी को दे रहे थे। देखिए एकदम हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप सभी को दी जाती है। इससे लगभग आठ से दस दिन पहले भी मैंने आप सभी के लिए वीडियो बना के आप सभी को बताया था कि वो वैकेंसी बहुत ही जल्दी आप सभी की रिलीज होने वाली है। तो उम्मीद करता हूँ कि इसके बाद आप सभी की जो भी डाउट एंड क्वेरीज होंगे वो यहाँ पे लगभग क्लियर हो गए होंगे और लगभग ये भी आप सभी को पता चल गया होगा कि कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है। एज क्राइटेरिया बता दिया, साथ ही में मैंने क्वालिफिकेशन भी आप सभी को बता दिया। अगर मैं हाइट की बात करूं तो देखिए हाइट के लिए जो मुझे लगता है एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर जिस मेल कैंडिडेट की हाइट होगी और एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर जिस फीमेल कैंडिडेट की हाइट होगी, या एक सौ पचपन भी हो सकती है, तो वो सभी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। फीमेल कैंडिडेट एक सौ पचपन और एक सौ अड़सठ मेल कैंडिडेट की हाइट मांगी जाएगी। बाकी का जो फिजिकल एंड रिटन एग्जामिनेशन वगैरह होगा वो डिटेल नोटिफिकेशन जो आपका जारी किया जाएगा उसमें ये सारी चीज़ों को सम्मिलित किया जाएगा। जैसे इसका डिटेल नोटिफिकेशन आएगा आप सभी को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस जरूर कर लीजिएगा। और देखिए जो मैंने क्वालिफिकेशन आपको बताई है टेंथ पास एक्सपेक्टेड ऐसा हो सकता है, क्योंकि एट्थ पास मुझे नहीं लगता कि भाई एट्थ पास के लिए वैकेंसी निकाली जाएगी, कम से कम आपसे मिनिमम टेंथ पास लिया ही जाएगा, क्योंकि बहुत सभी लोग जानते हैं कि यहाँ से अगर आप होमगार्ड में भर्ती भी हो जाते हैं तो उसके बाद आप यूपी पुलिस में जाने के बहुत अच्छे चांसेस आपके पास रहते हैं। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिजर्वेशन यहाँ पे मिलता है, तो अगले तीन साल बाद यूपी में जो भी भर्ती आती है डायरेक्टली आप उसके लिए अप्लाई करके उसमें निकल सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर प्रेस कर लेना ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट रेगुलर आप सभी को मिलती रहे। फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।